नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है यूट्यूब चैनल mandi bhav raj में। मैं दिनेश चंद पाटीदार। और दोस्तों, सबसे पहले जो भी दर्शक बंधु हमारे यूट्यूब चैनल mandi bhav raj से जुड़े हैं, उन्हीं सभी दर्शक बंधुओं का हम तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करते हैं दोस्तों। और इसके साथ ही दोस्तों, आप सभी जो हमारे दर्शक बंधु जुड़े हुए हैं, आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा है वो है प्याज के एक्सपोर्ट के ऊपर कि भारत से प्याज का निर्यात कितना हो रहा है और कितने अभी तक वर्तमान में भारत से प्याज निर्यात हो चुका है और प्याज के दाम में वृद्धि क्यों नहीं हो रही है, अभी इजाफा क्यों नहीं हो रहा है। तो आइए जानते हैं पूरी रिपोर्ट दोस्तों, भारतीय प्याज के ऊपर ये पूरी रिपोर्ट है। तो प्याज की महंगाई से पिछले महीने तक देश के उपभोक्ताओं में काफ़ी हैरानी थी कि भाई प्याज के भाव काफ़ी बढ़ चुके हैं, लेकिन अब जो रबी की सीज़न की फसल की आवक बढ़ने पर दाम में भारी भी गिरावट आई है दोस्तों। तो इसका जो ज़्यादा चहल पहल नहीं हो रहा है, क्योंकि जब प्याज के भाव तेज़ गति से बढ़ गए थे तो काफ़ी न्यूज़ पेपरों और टीवी चैनल्स वाले ये सभी दिखा रहे थे, लेकिन अभी वर्तमान स्थिति में प्याज के भाव इतनी गिरावट हो चुकी हैं तो किसी प्रकार से कोई न्यूज़ वाले या टीवी चैनल वाले किसी प्रकार का हल्ला हो नहीं कर रहे हैं, जबकि उनको बताना चाहिए कि भाई किसानों को अपनी उपज का उचित दाम भी नहीं मिल रहा है। और महाराष्ट्र में काफ़ी किसानों का प्याज ख़राब भी हो चुका है, ओलावृष्टि के कारण काफ़ी प्याज ख़राब हुआ है और थ्रिप्स का भी अभी प्रकोप है, जिसके कारण प्याज गर्मी ज़्यादा पड़ने से काफ़ी भयंकर मात्रा में किसानों को ख़राब हो रहा है। तो इस चीज़ का कोई किसी प्रकार से कोई विवरण या किसी प्रकार के न्यूज़ चैनल वाले ये चीज़ें नहीं बताते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार की चीज़ें भी चैनल्स वालों को बतानी चाहिए। मीडिया वालों से मेरा रिक्वेस्ट है कि किसानों का जितना भी नुकसान होए वो चीज़ सबसे पहले बतानी चाहिए। अगर दाम बढ़ते हैं तो उस चीज़ को बढ़ बढ़ चढ़ करके घटा बढ़ा बढ़ा बताना नहीं चाहिए, क्योंकि जो दाम बढ़ते हैं तभी तो किसानों को फ़ायदा मिलता है, बाकी तो किसानों को कुछ भी फ़ायदा नहीं मिलता है, नहीं के बराबर उनको मुनाफा मिलता है। तो दोस्तों, अपन बात कर रहे थे प्याज के निर्यात की, तो दाम घटने से विदेशों में भारतीय प्याज की मांग बढ़ चुकी है और पिछले साल के आखिर तक भारत घरेलू ज़रूरतों को पूरा करने के लिए प्याज का आयात भी कर रहा था, लेकिन इस साल की शुरुआत से ही निर्यात करने लगा है। तो कारोबारियों ने कुछ बताया है कि विदेशों से मांग बढ़ने से इस महीने देश से प्याज का निर्यात करीबन दो लाख टन पहुंच चुका है। और देश की राजधानी दिल्ली स्थित आज़ादपुर मंडी में भी प्याज के जो थोक भाव हैं दोस्तों, वो भी काफ़ी नीचे आ चुके हैं। तो लास्ट टाइम जो मंडी चली थी उस समय हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक अधिकतम प्याज बिका था, ज़्यादा से ज़्यादा ग्यारह सौ या बारह सौ बता सकते हैं। बाकी निम्नतम भाव की बात करें तो तीन सौ या चार सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच चुका है दोस्तों। तो काफ़ी प्याज के भाव में गिरावट आई है दोस्तों। और जो पोटैटो ओनियन मर्चेंट एसोसिएशन के महासचिव हैं राजेंद्र जी शर्मा, वो बताते हैं कि भाई बीते एक महीने में प्याज का भाव घटकर बिल्कुल ही डाउन हो चुका है और दाम घटने से देश में प्याज के निर्यात ने जोर भी पकड़ा है। तो दोस्तों हार्टिकल्चर प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष अजीत शाह से भी उन्होंने भी ये बताया कि दोस्तों कि प्याज की निर्यात मांग अभी ज़बरदस्त है और इस महीने दो लाख टन प्याज का निर्यात हो सकता है और अगले महीने से उससे भी ज़्यादा निर्यात हो सकता है। तो ऐसे में प्याज निर्यात पिछले साल सीजन के दौरान के औसतन हर महीने के आंकड़ों के ऊपर पहुंच चुका है। तो पिछले साल देश में प्याज की महंगाई को काबू करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा काफ़ी प्रयास किया गया था और काफ़ी विदेशों से प्याज इंपोर्ट किया गया था, लेकिन अभी वर्तमान स्थिति में प्याज के भाव में काफ़ी गिरावट आ चुकी है और प्याज बिल्कुल न्यूनतम स्तर पर पहुंच गया है, जिसके कारण प्याज के एक्सपोर्ट में काफ़ी तेज़ी हुई है और विदेशों में प्याज की मांग बढ़ी है। तो इसके साथ ही दोस्तों केंद्रीय मंत्री जी की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार प्याज निर्यात पर प्रतिबंध हटने के बाद इस साल जो भारत ने छप्पन हज़ार टन और जो फरवरी में इकतीस हज़ार टन प्याज निर्यात किया है, यानी कि पिछले साल दिसंबर के आखिर तक भारत ने पैंसठ हज़ार पाँच सौ छियालीस टन प्याज का आयात किया था। और भारत जो जो पड़ोसी देश हैं, बांग्लादेश हैं, श्रीलंका है समेत कई अन्य देशों को प्याज निर्यात भी करता है। तो दोस्तों प्याज निर्यात का मूल्य दो सौ पिचहत्तर डॉलर प्रति टन एफ ओ बी है और इस भाव पर निर्यात मांग जोरदार बनी हुई है और प्याज का निर्यात बढ़ने से घरेलू बाजार में दाम बढ़ने की संभावना के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने बताया कि इस साल प्याज की बम्पर पैदावार हुई है, इसलिए घरेलू दाम बढ़ने की संभावनाएं बहुत कम लग रही हैं। तो केंद्र सरकार ने इस साल प्याज का बम्पर स्टॉक दो लाख टन बनाने का लक्ष्य भी बनाया है और national agriculture cooperative marketing federation of India यानी नेफेड अगले महीने से प्याज का स्टॉक भी करना शुरू कर देगा। और अभी सरकारी एजेंसी जो है महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश से प्याज खरीदती हैं, लेकिन इस साल चार और राज्य इसमें जोड़े गए हैं जो तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना है। ये भी यहाँ से भी प्याज खरीदा जाएगा। तो दोस्तों प्याज विश्लेषण पर ये एक रिपोर्ट थी।
और प्याज के भाव में तेज़ी के बारे में पूछने पर कि अभी वर्तमान स्थिति में प्याज की आवकें बहुत ही अच्छी बम्पर देखने को मिल रही हैं मंडियों में, तो प्याज के भाव में इतनी ज़बरदस्त तेज़ी नहीं हो सकती है। हल्की दुल्की एक दो रुपये तक की तेज़ी या एक दो रुपये के भाव डाउन होने की संभावनाएँ बनती हुई दिखाई दे रही। तो महाराष्ट्र में भी दोस्तों काफ़ी किसानों का प्याज तो पिछले शनिवार से चार दिन पहले काफ़ी भयंकर बरसात हुई है और वहाँ पर काफ़ी भारी मात्रा में ओलावृष्टि हुई है। ओलावृष्टि के कारण किसानों का जो प्याज लगाया था वो लगभग निकालने के करीब पहुंच चुका था, जिसके कारण उनके जो प्याज में भयंकर ओलावृष्टि हुई है उससे ऊपर के उनके ग्रीन पत्ते थे वो सभी टूट चुके थे और प्याज अंदर से उनके जो टीचे लगते हैं, जो ओले गिरते हैं उनकी वजह से टीचे लगते हैं, तो उनके खेतों में खड़ी प्याज की फसलें सड़ने लगी हैं। काफ़ी मात्रा में वो किसान प्याज निकालने के करीब बिल्कुल पहुंच चुके थे, लेकिन ऐसे बहुत सारे महाराष्ट्र के इलाके थे नासिक क्षेत्र में जहां पर कई गांवों में भारी बरसात हुई है। भारी बरसात ओलावृष्टि के साथ हुई है, जिससे उनको भारी नुकसान उठाना पड़ा और उनका प्याज खेतों में ही सड़ने लगा है। तो जिन इलाकों में ज़्यादातर ओलावृष्टि हुई है उन इलाकों में चारों ही तरफ बदबू फैलने लगी है, क्योंकि वो प्याज सड़ रहा है तो उस सड़ते हुए प्याज की बदबू आ रही है। अब किसान भाई उनमें से छांट कर करके मंडियों में प्याज ले जा रहे हैं तो वो भी औने पौने दामों पर बिक रहा है, क्योंकि वह प्याज जो टीचे लगने के कारण ख़राब हो गया है, ओले गिरे हैं उसके टीचे के कारण ज़्यादातर ख़राब हो चुका है, तो वो अत्यधिक दिनों तक नहीं टिक पा रहा है। तो इसके कारण उस प्याज के दाम बहुत ही कम मिल रहे हैं। दोस्तों इसके साथ ही अन्य क्षेत्रों की बात करें तो प्याज की आवकें बहुत ही अच्छी अभी स्थिति में है। काफ़ी बढ़िया पर्याप्त मात्रा में प्याज की आवकें हर मंडी में देखने को मिल रही हैं, जिसके कारण प्याज के भाव वर्तमान समय में स्थिर रहने की संभावना है या इससे थोड़े और डाउन जा सकते हैं। लेकिन इससे ज़्यादा डाउन अब क्या जाएंगे दोस्तों, प्याज के भाव 300 से 500 रुपये बिक रहे हैं। अच्छी क्वालिटी का प्याज है तो वो 700-800 रुपये बिक रहा है। उसमें किसान को किसी प्रकार का कोई मुनाफा नहीं हो रहा है, नहीं के बराबर किसान उसमें और लागत लगा करके मंडियों की तरफ ले जा रहा है। तो किसान ज़्यादातर ऐसे किसान एग्रीकल्चर वाले किसान होते हैं जिनके पास प्याज स्टोर करने की जगह नहीं होती है, तो वो प्याज स्टोर नहीं कर सकते हैं। और आने वाले दिनों में भयंकर गर्मी पड़ेगी तो गर्मी में प्याज को रोकना एक बहुत ही मुश्किल काम है, इसको छायादार और ठंडी जगह पर रखना पड़ता है। तो ऐसी स्थिति में किसान जिनके पास व्यवस्था नहीं है वो प्याज अपना औने पौने दामों में मंडियों की तरफ ले जा रहे हैं और मंडियों में बेच रहे हैं। तो किसानों को अभी वर्तमान समय में प्याज में काफ़ी भारी नुकसान हो रहा है। जिस समय अच्छा खासा फ़ायदा हो रहा था उस समय तो मीडिया वाले बहुत ही ज़्यादा किसानों को प्याज के हाईलाइट कर लेते कर रहे थे, लेकिन अभी जो स्थिति है उस स्थिति को क्यों नहीं ऐसे किसानों के प्रति बोलते हुए मीडिया पर हाईलाइट करना चाहिए, जिससे कि किसानों को कम से कम आर्थिक सहायता या किसी भी प्रकार की कोई सहायता मिल सके, जिससे कि उनको उनका जो लागत मूल्य है वह तो कम से कम निकल जाए। दोस्तों वीडियो कैसी लगी शेयर करें। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।